नॉमिनेशन स्पेशल। चलिए भाई बात करते हैं आज के एपिसोड के बारे में, क्या कुछ था। भाई आज तो कहानी बहुत ज़बरदस्त वाली दिख रही थी। आज तो पूरे घर में Rajat ही Rajat छा रहा था। Rajat की बातें, Rajat का नॉमिनेशन, Rajat की ही सारी चीज़ें आज पूरे घर के अंदर छाती हुई दिखाई दे रही थी। Rajat ने जो नॉमिनेशंस किए ना आज के, भाई उससे पूरा का पूरा घर तो हिल ही चुका है। <laughs> सब आज लड़ने भिड़ने पे आ चुके थे और कहीं ना कहीं ये देखा जाए तो Rajat शिल्पा को डिकोड कर रहा था। शिल्पा के बाद चाहत आ गई, चाहत के बाद कशिश आ गई, कशिश के बाद करण आ गए। मतलब एक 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 करके सारे लोग इन्वॉल्व होते गए और कहीं ना कहीं ये गेम जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग भी होता गया। और जो आज के नॉमिनेशंस थे भाई, कुछ लोग तो बड़े फंसते हुए से नज़र आ रहे हैं। alice, क्या होगा आपका? हालाँकि बग्गा जी के लिए शिल्पा बड़ी परेशान है कि बग्गा इस घर में क्या कर रहा है, बग्गा का तो कोई काम ही नहीं है। और इस बात पे भी Rajat ने एक्सपोज किया शिल्पा को कि शिल्पा आप किस तरीके से पूछ रही थी, और करण ने वहाँ पे साइड लेने की कोशिश की शिल्पा की कि नहीं वो काम के लिए पूछ रही होंगी। और फिर बाद में करण को रियलाइज़ हुआ कि नहीं वहाँ पे Rajat सही था, मैंने ना गलत आपका साइड ले लिया। और करण के साथ भैया हुआ है बहुत ज़बरदस्त वाला धोखा एक बार फिर से। शिल्पा जी आप चाहती क्या है करणवीर से, हमें समझ में बिल्कुल नहीं आ रहा। और करणवीर आज जिस तरीके से अपसेट दिख रहा था, उसका अपसेट होना बनता भी है। अब वो चाहे उसको समझाया गया है कि भाई तुम अपसेट हो अगर तुमको कोई नॉमिनेट करता है तो, या फिर करण को वाकई में बुरा लग रहा था। और आज तो उसने अपनी बात खुल के भी कही कि भाई मुझे बुरा लग रहा है कि आप एक बेटे को बचाने के लिए दूसरे की बलि चढ़ा रहे हो, तो मुझे बुरा लग रहा है। मुझे उस दिन भी बहुत बुरा लगा था, आज भी मुझे बुरा लग रहा है और ये कंटिन्यू मुझे बुरा लगता जा रहा है, लेकिन आपको ये बात समझ में नहीं आ रही। और शिल्पा जी की कौन सी कोडिंग डिकोडिंग थी कि उन्होंने करणवीर को इस घेरे में लिया, पता नहीं। आज जो भी पावर थी वो Rajat के पास थी और Rajat ने अपने हिसाब से बहुत फैंटास्टिक किया है। और आज सबके असली चेहरे सामने आते हुए नजर आए कि कौन इस घर में क्या कर रहा है। अच्छा, शिल्पा से सारा भी भिड़ गई थी कि सारा, alice और ईशा का कहना था कि सारा, शिल्पा ने हमें कहा है कि आपने और भी बहुत गंदी गंदी बातें करी हैं उनके अगेंस्ट, तो आप हमें बताएँगे क्या कि आपने कौन सी गंदी बातें करी? वो कहती भाई जो हमने तुम्हारे मुंह पे बोला है वही बातें करी हैं। और वाकई में सारा ने जो बोला वो मुंह पे ही बोला, कुछ पीठ पीछे नहीं बोला। हाँ, उसने Vivian वाली बात एक करी थी शिल्पा पे, जहाँ पे शिल्पा ने कहा था कि सारा चुप हो जाओ, मत बोलो, इस बारे में बात मत करो। और वहाँ पे कहीं ना कहीं सारा भी गले पड़ती हुई नज़र आ रही थी शिल्पा के। कहीं ना कहीं शिल्पा का जो चेहरा है वो सभी के सामने आ रहा है। अब शिल्पा जी फंस क्यों रही हैं ये जानना बड़ा ही दिलचस्प है। शिल्पा जी एक्चुअली ना सभी के पास बैठती हैं, सभी से बातें करती हैं। अब वो सभी के पास जब बैठती हैं, कहते हैं ना जो सबका है वो किसी का नहीं है, तो बस वही वाली चीज़ शिल्पा जी के साथ हो रही है। वो सभी के साथ बैठती हैं, सभी की बातें सुनती हैं, फिर कुछ ना कुछ अपनी टिप्पणी दे देती हैं किसी के अगेंस्ट, और वही बातें उनके ऊपर भारी पड़ जाती हैं।
और वो आज हमें क्लियरली नज़र आ रहा था। वहीं श्रुतिका की अगर हम बात करने जाएँ तो भैया श्रुतिका के साथ तो बहुत बुरा हो रहा है। श्रुतिका का सोचो कितना बढ़िया करण, चुम, शिल्पा और श्रुतिका का बॉन्ड था। बहुत अच्छी एक, एक फैमिली बनी थी घर के अंदर सबसे पहले। लेकिन वो बॉन्ड तोड़ करके श्रुतिका ने सोचा कि मैं बाहर निकलती हूँ, मैं बाहर थोड़ा घूमती हूँ, फिरती हूँ, लोगों से मिलती हूँ, क्या पता मेरा वहाँ बॉन्ड बन जाए। और वहाँ बॉन्ड बनाने के चक्कर में देखो श्रुतिका के साथ कितना बुरा हो रहा है। जब उसने उस दिन टास्क में, दोस्ती दुश्मनी वाले टास्क में उसने ये कहा कि भाई अविनाश फ्रंट फुट पे खेलता है और ये लड़कियाँ इतनी अच्छी हैं कि अपनी दोस्ती निभाने के लिए पीछे रहना भी इनको पसंद है। और वहाँ पे अविनाश ने इसको पकड़ लिया कि क्या क्या तुम कहना क्या चाहती हो, हम सब बराबर हैं, यहाँ कोई आगे कोई पीछे नहीं है। और उस दिन से ये लोग श्रुतिका को डिकोड करते हुए आ रहे हैं कि ये आग लगाने की कोशिश कर रही थी हमारे बीच हमारे बीच में फूट डालने की कोशिश कर रही थी और इसीलिए हम इसको एक्सपोज कर रहे हैं। तो श्रुतिका के साथ देखो अब कितना बुरा हो रहा है। नहीं तो श्रुतिका विवियन के साथ बैठ रही थी, ईशा के साथ बैठ रही थी, एलिस के साथ बैठ रही थी, अविनाश के साथ बैठ रही थी। तो ये सारी चीज़ें हमें नज़र तो आई ही। चलिए बात करते हैं आज के नॉमिनेशंस की, जो कि भाई बड़े तगड़े वाले थे, है ना। आज के नॉमिनेशंस बहुत मस्त थे। सभी को थोड़ी प्रॉब्लम हो रही थी, शिल्पा जी को ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी कि वो किसको नॉमिनेट करे। चप्पल मारूंगी अपने बच्चों को। अच्छा ये चप्पल वाला टॉपिक हुआ था, ये सारा मेरे को लगता है बिना मतलब का बज रही थी, सारा का कोई मैटर नहीं है। अचानक से उसको याद आया कि अरे भाई मुझे दिखता दिखना भी तो है शो के अंदर, और उसने जाके दिग्विजय को पकड़ा और कुछ लपेटे में लिया उसको। बात करते हैं सबसे पहले एलिस को, दिग्विजय को बुलाया गया कि दिग्विजय आप आइए और आप नॉमिनेशन करिए। और दिग्विजय को Rajat ने जो नॉमिनेशन दिए, एक दो तीन चार पाँच, उसने पांच नॉमिनेशन दिए कि भैया पांच लोगों को नॉमिनेट कर दो। और दिग्विजय ने सबसे पहले जाते के साथ कहा कि भैया हम एलिस को नॉमिनेट कर रहे हैं क्योंकि इनका कोई इन्वॉल्वमेंट घर के अंदर है नहीं। और सारा तो पागल ही लगती है, <laughs> सारा को बड़ा सही था, सारा मुझे पागल ही लगती है और वो क्या ही कर रही है इस घर में मुझे नहीं पता। बग्गा को उन्होंने नॉमिनेट किया कि सात हफ्ते से इस घर में है लेकिन इनका कोई काम नहीं है, सिर्फ चाय पीते रहते हैं और कोई पॉइंट ऑफ व्यू इनका भी नहीं है। अविनाश को नॉमिनेट किया उसने कि हमारे बीच में जो सिचुएशन हुई थी वो आ, सिर्फ एक सिचुएशन की वजह से चीज़ें हुई थी, वहाँ पे सही गलत कुछ भी नहीं था, वहाँ पे ना मैं लड़ना चाहता था, हाँ अविनाश ने मुझे धक्का ज़रूर मारा था, तो वो एक सिचुएशन वो क्रिएट करने वाला भी अविनाश ही था। और ये कहते हुए दिग्विजय ने अविनाश को नॉमिनेट किया। उसने फिर विवियन को नॉमिनेट किया कि भैया ये हर बात का सोल्यूशन लेके आते हैं और कहते हैं कि मैं तो यहाँ पे ऑल सोल्यूशन का काम करता हूँ और इधर आ, उधर आ, खुद को बहुत बड़ा समझते हैं। हाँ ये जिस तरीके से विवियन बात करते हैं और खुद को बहुत सुपीरियर समझते हैं और बाकी लोगों को अपने से कम समझते हैं तो इसलिए भैया वो नॉमिनेट कर रहा है। और इस तरीके से दिग्विजय के पाँच नॉमिनेशंस थे। अच्छा आज पाँच पाँच नॉमिनेशंस मिलने की वजह से देखो घर के अंदर सात लोग नॉमिनेट हो गए हैं, है ना? और लोगों की भड़ास भी निकली है। जो लोग बहुत टाइम से कुछ कहना चाहते थे, आज वो कह भी पाए हैं खुल के अपनी बात। फिर आती हैं शिल्पा जी। शिल्पा जी के लिए तो भाई बड़ी मुश्किल था, क्योंकि शिल्पा पता नहीं क्या अपना दिमाग चला रही थी कि Rajat गया है तो Rajat इन चारों को नॉमिनेशन नहीं देगा, जबकि Rajat ने उन्हें भी नॉमिनेशन दिए हैं। ईशा को भी उसने पाँच नॉमिनेशन दिए हैं, अविनाश को भी I think दो या तीन नॉमिनेशन उसने दिए हैं, बस एक विवियन को नहीं दिया है। तो चलिए बात करते हैं शिल्पा का नॉमिनेशन जब मिला पाँच तो शिल्पा तो वहीं सोच में पड़ गई कि अरे भाई मैं किसको करूँ, क्योंकि मेरे इक्वेशन तो यहाँ बिगड़ने लग जाएँगे। तो वो सबसे पहले दिग्विजय के पास गई और उन्होंने कहा कि इनके साथ मैं बहुत कम टाइम स्पेंड करती हूँ तो मुझे नहीं पता कि ये क्या है कैसे हैं, जब टाइम ही नहीं स्पेंड करेंगे तो पता कैसे लगेगा। फिर वो चाहत के पास गई कि हम चाहत को नॉमिनेट करना चाहते हैं, क्योंकि ये गिव अप कर दे रही थी उस दिन टास्क में, जबकि मैंने देखा कि उस लड़की ने बहुत हार्ड ट्राई करी अपनी, बाद में उससे नहीं हुआ तो उसने गिव अप कर दिया। तो वहाँ पे लगता है कि शिल्पा जी को कुछ और कारण ढूंढना चाहिए था ये गिव अप वाली बात छोड़ के, लेकिन उन्होंने ये चूज़ किया कि ये इजी वे है। फिर वो करण को उन्होंने नॉमिनेट किया। अच्छा, करण के पहले वो विवियन के पास गई नॉमिनेट करने के लिए, लेकिन विवियन को उन्होंने नॉमिनेट नहीं किया, करण को आके नॉमिनेट किया और कहा कि टास्क में अगर ये मेरा साथ दे देते ना तो मैं तो टास्क जीत ही जाती और इसलिए मैं नॉमिनेट कर रही हूँ। और उसके बाद करण की जो शक्ल है वो देखने लायक थी कि करण क्या फील कर रहा था कि ये मेरे साथ हुआ क्या, वो भी एक नहीं दूसरी बार भी सेम चीज़ हो रही है। तो करण को बहुत बुरा लगा और वाकई में करण के लिए हमें भी बुरा लगा कि शिल्पा जी आप ये क्या कर रही हो, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था, आप किसी और पांच लोगों को नॉमिनेट कर देती लेकिन एटलीस्ट करण को छोड़ देती। अगर आप करण के लिए कल रो रही थी, कल आप कह रही थी कि तू चला जाएगा तो मेरा यहाँ पे कोई नहीं है, मैं यहाँ नहीं रहूँगी, मैं चली जाऊँगी, लेकिन आज आप उसी करण को फिर से नॉमिनेट कर रही हैं और आप देखो नॉमिनेटेड भी है करण क्योंकि उसको उसको पांच वोट मिले हैं। फिर उन्होंने कशिश को नॉमिनेट किया और उन्होंने कहा कि ये जो बाथरूम वाला सीन हुआ था जो हमें दिखाई गई क्लिप, उसमें उनको थोड़ा सा ऑकवर्ड सा लगा, जो कि मुझे थोड़ा सा अजीब लगा कि उन्होंने कशिश को नॉमिनेट किया। ठीक है, ये शिल्पा जी का कॉल है। सारा को उन्होंने नॉमिनेट किया कि Rajat के साथ ये पूरे टाइम रहती है और Rajat इसकी बात भी सुनता है। तो जब Rajat इतना गंदा गंदा बोल रहा था, क्योंकि आजकल Rajat शिल्पा को एक्सपोज करने पे लगा हुआ है, शिल्पा क्या है जो उनका दो डबल फेस है वो लोगों को दिखाने की कोशिश कर रहा है, तो शिल्पा को ये बात नहीं पसंद आ रही है और इसीलिए वो सारा को बोल रही थी कि सारा तुम्हें रोकना चाहिए उसको, जो तुम नहीं रोक रही हो तो मैं तुमको नॉमिनेट करती हूँ। तो इस तरीके से शिल्पा के नॉमिनेशंस रहे पाँच। फिर उसके बाद कशिश आती हैं, कशिश को तीन तीन नॉमिनेशन देते हैं Rajat दलाल जहाँ पे वो श्रुतिका को नॉमिनेट करती हैं और सीधा कहती हैं कि भाई ये मुझे फूटी आँख नहीं सुहाती हैं। ये फूट डालने की कोशिश कर रही थी अविनाश एंड ग्रुप में और इनको मुँह की खानी पड़ी थी वहाँ पे। फिर वो शिल्पा को नॉमिनेट करती हैं कि अगर आपको मेरी जब जब आप वीडियो देखी, जब आप क्लिप देखी तो अगर आपको कुछ अजीब सा लगा या ऑकवर्ड फील हुआ तो आप मेरे से आके बात करती ना तभी के तभी। लेकिन आप तो नॉमिनेशंस का वेट कर रही थी। तो शिल्पा जी, आप आके मेरे से बात कर लेती हैं अगर आपको क्लैरिटी चाहिए थी तो। इसलिए मैं उनको नॉमिनेट करती हूँ शिल्पा को। फिर उन्होंने एलिस को नॉमिनेट किया कशिश ने और कहा कि इनका होना ना होना बिल्कुल बराबर है क्योंकि घर में इनका कोई भी ओपिनियन नहीं है, कोई पीओवी नहीं है तो इनका होना ना होना बराबर है। चुम आती हैं, चुम को भी चुम को कितने नॉमिनेशंस मिलते हैं? एक, दो दो नॉमिनेशंस मिलते हैं तो चुम एलिस को नॉमिनेट करती हैं कि इनकी इन्वॉल्वमेंट बिल्कुल कम है और अविनाश के साथ मेरी दोस्ती सबसे लेस अगर दोस्ती किसी के साथ है तो वो अविनाश के साथ है तो इसीलिए चुम ने उनको नॉमिनेट किया। सारा आती हैं, सारा के पास तीन नॉमिनेशंस पाँच नॉमिनेशंस थे, जिसमें वो दिग्विजय को नॉमिनेट करती हैं और कहती हैं कि एक पागल ही एक पागल को नॉमिनेट कर सकता है। मतलब दोनों एक दूसरे को पागल समझ रहे थे और इसलिए उन्होंने नॉमिनेट कर दिया। फिर सारा ने शिल्पा को नॉमिनेट किया और कहा कि जो मैंने समझाया आपने सुना नहीं। हाँ कि मैंने Rajat से बात की है, मैंने Rajat को बहुत सारी चीज़ें समझाई हैं, लेकिन आपको नहीं पता है तो आप क्यों ये कह रही हैं कि मैंने Rajat से बात नहीं करी है, जब आपको कुछ आइडिया ही नहीं है इसके विषय में। फिर सारा अविनाश को नॉमिनेट करती हैं कि भाई दुश्मनी और दोस्ती मैं बड़े शिद्दत से निभाती हूँ तो तुम्हारे साथ मेरी नहीं है बॉन्डिंग तो मैं दुश्मनी निभा रही हूँ। फिर करण को नॉमिनेट करती हूँ कि वर्कआउट पे ध्यान देना थोड़ा बंद करो और जो घर में बाकी मुद्दे चल रहे हैं उसमें अगर इन्वॉल्व हो जाओगे भी तो तुम्हारे लिए बहुत बेहतर होगा तो थोड़ा वर्कआउट कम कर लो अपना। फिर वो विविन को नॉमिनेट करती हैं सारा और कहती हैं कि भैया ये ऑल सोल्यूशन जो बनते रहते हैं, इनको थोड़ा सा गेम में भी इन्वॉल्व होना चाहिए, हर बात पे सोल्यूशन की ज़रूरत नहीं होती है। तो इस तरीके से सारा के पाँच के नॉमिनेशंस होते हैं। बग्गा आते हैं, बग्गा को तीन नॉमिनेशंस मिलते हैं जहाँ पे वो करण को नॉमिनेट करते हैं। देखो Rajat को ना बचाना सिर्फ़ और सिर्फ़ सारा को था और किसी को नहीं बचाना था। तो इसीलिए Rajat तो बहुत क्लियरली सोच समझ के नॉमिनेट कर रहा था लोगों को। और ईशा बच गई। हाँ ईशा को बचाना था Rajat को, लेकिन मुझे तो नहीं लगता कि उसे बचाना था ईशा को, लेकिन ईशा बच गई। बाकी उसे बचाना सिर्फ़ और सिर्फ़ सारा को था, वो चाहता था कि सारा तो बच जाए, सारा ना नॉमिनेट हो और सारा बच गई। फिर बग्गा जी आते हैं, बग्गा जी को तीन नॉमिनेशंस देता है करण Rajat, और वो जाके सबसे पहले करण को नॉमिनेट करते हैं, क्योंकि हम लोग क्लियरली देख रहे हैं कि बग्गा बिल्कुल भी करण को पसंद तो नहीं करते हैं, जिस तरीके से बग्गा अपने शेरो शायरी में ताने मारते रहते हैं। और वो कहते भी हैं कि ये यहाँ पे क्या कर रहे हैं इनके पास कोई गेम नहीं बचा है, ये मिट्टी का तेल है, सिर्फ़ ये कोनो कोनो में बैठते हैं और बस इनका यही काम है।
तो इस तरीके से बग्गा ने करण को नॉमिनेट किया। फिर दिग्विजय को वो नॉमिनेट करते हैं और ये कहते हैं, ये दूसरों के मुकाबले मुझे कम लगते हैं, इनकी इन्वॉल्वमेंट कम लगती है तो इसलिए मैं दिग्विजय को नॉमिनेट करता हूँ। और कशिश के लिए उन्होंने बोला कि ये मुझे एरोगेंट लगती हैं, घमंडी लगती हैं, इनका जो एटीट्यूड है ये सिर्फ एक जगह बैठी रहती है और सोचती हैं कि मैं ही हूँ जो हूँ, इसलिए बग्गा ने इन तीनों को नॉमिनेट किया। चाहत आती है, चाहत को भी पाँच नॉमिनेशंस देता है Rajat और वो जाती हैं alice के पास। उनके लिए बहुत इजी होता है, लेकिन करण को भी लास्ट में वो जाके नॉमिनेट करती हैं, जबकि मुझे लगता है कि करण के साथ तो चाहत फिर भी थोड़ा बहुत टाइम स्पेंड कर लेती है, लेकिन फिर भी वो जाके करण को नॉमिनेट करती है। तो वो alice को नॉमिनेट करती है, एज यूजुअल हम सबको पता है कि इनका कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है गेम में। अविनाश को नॉमिनेट करती हैं क्योंकि ये हर एक्टिविटी को पोकिंग वाला बना देते हैं। ईशा को नॉमिनेट करती हैं कि उनको लगता है कि अविनाश के पीछे ही ये दोनों लड़कियां घूम रही होती हैं और उन्हीं की उंगली पकड़ के आगे चल रही हैं, ऐसा लगता है कि किसी पिकनिक ट्रिप पे आई हुई हैं और इसलिए उन्होंने ईशा को नॉमिनेट किया। विवियन को फिर नॉमिनेट किया कि इनका तरीका जो है वो बिल्कुल नहीं बदला है, मुझे लगता था कि ये बदल जाएंगे लेकिन ये बदल नहीं रहे हैं। ये खुद को सॉल्वर बोलते हैं कि मैं सॉल्व करता हूँ सिचुएशन को, लेकिन ये खुद प्रॉब्लमेटिक हैं, ये प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, ऐसा चाहत का कहना। फिर वो करण के पास जाती हैं और करण को कहती हैं कि मैं आपके लिए बहुत सॉरी फील करती हूँ जब आप परेशान हो रहे थे उस दिन वो टास्क के दौरान, जो चाय वाली चाय वाला टास्क था उसके दौरान जब आप परेशान हो रहे थे तो मुझे बुरा फील हो रहा था कि अगर आपको कोई बात चुभ रही है तो आप सामने जाके क्यों नहीं बोलते हो, तो इसलिए उन्होंने करण को नॉमिनेट किया। अविनाश को भी Rajat ने पांच नॉमिनेशंस दिए कि जा जी ले अविनाश अपनी ज़िंदगी, ऐसा वाला कि जाके पांच लोगों को नॉमिनेट कर। वो सबसे पहले चाहत को नॉमिनेट करता है कि तुम कहती हो ना कि मैं अकेली हूँ, मैं अकेली खेलती हूँ, तो जब अकेले खेलने का टाइम आया तो तुमने गिव अप क्यों किया? नहीं गिव अप करना चाहिए था तुम्हें, तुम खेल के दिखाती कि तुम अकेली हो। तो हालांकि मैं मुझे लगता है कि वो बास्केट बहुत भारी थी और चाहत को कोई सपोर्ट भी नहीं कर रहा था, लेकिन फिर भी चाहत ने बहुत लंबे समय तक वो खेल खेला। बाद में वो लड़की खुद थक गई थी यार, वो बास्केट इतना भारी था, उसे ना झुका जा रहा था ना उठा जा रहा था। तो मुझे लगता है कि ठीक है, उसने बहुत अपने एफर्ट्स डाले, फिर भी अपने बहुत एफर्ट्स डाले। फिर वह श्रुतिका को एक्सपोज करते हुए बोल रहे थे कि आप जो ये यहाँ पे पॉलिटिक्स करने की कोशिश कर रही हैं, जो हमारे हमारे घर में फूट डालने की कोशिश कर रही हैं, आपसे वो सारी चीज़ें तो हो नहीं पाएंगी, तो प्लीज़ आप हमसे दूर ही रहिए, हमारे घर में फूट मत ही डालिए, ऐसा उन्होंने कहा। अविनाश ने श्रुतिका को कहा। श्रुतिका ये डिज़र्व भी करती है क्योंकि श्रुतिका जिस तरीके से अपना एक अच्छा सा बॉन्ड छोड़ करके और जाके वहाँ पे बैठ रही थी और उसे लग रहा था कि भाई वो लोग तो बहुत अच्छे हैं, वो लोग एक अच्छे से बॉन्ड को उन्होंने बनाया हुआ है, उस बॉन्ड में मैं भी घुस जाऊँगी। तो अब श्रुतिका के साथ कोई भी नहीं है, अब श्रुतिका का गेम ऐसा हुआ पड़ा है। चुम को उन्होंने नॉमिनेट किया अविनाश ने और कहा कि नॉमिनेशन के बाद अगर आप इतनी एक्टिव हो सकती हैं तो मैं तो आपको सारा से ही कंपेयर कंपेयर करूँगा, क्योंकि नॉमिनेशन के बाद सारा भी बहुत एक्टिव हो गई थी। तो आप में और सारा में मुझे कोई अंतर दिख नहीं रहा है। अगर आप इस हफ़्ते भी एक्टिव रहती हैं तो बहुत अच्छी बात होगी। देखते हैं अब चुम क्या करती है, क्योंकि इस बार चुम नॉमिनेटेड नहीं है। वहीं वो कशिश को नॉमिनेट करता है और जो कि बड़ा एज यूजुअल था कि ये फुसकी बॉम्ब है, ये जब आई थी तो ये लग रहा था कि बहुत कुछ करेंगी इस घर में आके, लेकिन अभी तो ये बिल्कुल खुश हो गई हैं। और ये खुद मेरे से कह रही थी कि आ, खुद ये मेरे से कह रही थी कि Rajat तो ऐसा है वैसा है, लेकिन मुझे लगता है कि Rajat के टाइम गॉड बन जाने के बाद ये डर चुकी हैं और यहीं से तो सारी कहानी शुरू हुई है। ये जो अविनाश ने तिल्ली लगाई है ना, जो करण को बार बार कहा जाता है तिल्ली लगाता है, मिट्टी का तेल है, अविनाश भी करता है ये काम। और वहाँ से कशिश का जो बवाल है वो चालू हुआ कि मैं तो डरती नहीं हूँ, मैं तो इससे नहीं डरती, उससे नहीं डरती, मैं क्यों डरूँ, मैं तो सही टाइम का इंतज़ार कर रही थी। और ये सारी चीज़ें जो कशिश बोलना शुरू करती हैं Rajat को, वो इस अविनाश के स्टेटमेंट कहने के बाद से ये सारी चीज़ें सामने आती हैं। फिर वो दिग्विजय को नॉमिनेट करता है, जो कि बड़ा क्लियर था, क्योंकि अविनाश, दिग्विजय ने अविनाश को नॉमिनेट किया था तो अविनाश दिग्विजय को नॉमिनेट तो करेगा ही। टास्क में दोस्ती को इम्पोर्टेंस देखकर दोस्ती पर नहीं दुश्मनी पर फोकस कर रहे हो। अच्छा, जो उसकी टीम के लोग थे दिग्विजय के, यानी कि करण वगैरह, वो कह रहे थे कि तुम दोस्ती पे फोकस ज़्यादा कर रहे हो, दुश्मनी पे फोकस करो। और उन लोगों ने इसको दोस्ती दुश्मनी पर फोकस करवाया, यानी कि मेरे ऊपर फोकस करवाया, और इसीलिए ये टास्क में आकर के मेरे से लड़ भिड़ रहा था। जबकि उस टास्क में हमने क्लियरली देखा कि दिग्विजय लड़ने नहीं गया था, वो सिर्फ Rajat के लिए वहाँ से चाय लाने गया था, अविनाश वहाँ पे भिड़ रहा था दिग्विजय से, ये हमने देखा था। फिर alice की बारी आती है और alice को भी Rajat तीन देता है, मतलब सिर्फ वो Vivian को नहीं चांस देता है, बाकी alice, Avinash, Eisha तीनों को देता है। ये जो शिल्पा जी अपना तिगड़म लगा रही थी और तिगड़म लगा के उन्होंने करणवीर को नॉमिनेट कर दिया और बाद में वो रो रही थी, तो वो चीज़ें हमें लगता है कि शिल्पा को इतना नहीं सोचना चाहिए था। alice के पास भी तीन थे और मुद्दा लिस प्राणी, किसको बोलती हैं ये मुद्दा लिस प्राणी? करण को, I think करण को ही बोलती है, मैंने लिखा नहीं यार, मैं भूल गई। कशिश को फिर वो नॉमिनेट करती हैं कि शिल्पा के साथ इन्होंने जो किया, शिल्पा के साथ बैठती हैं और इन्होंने जब बारी आई चूज़ करने की तो इन्होंने Rajat को चूज़ किया, तो ये कशिश का कहना था। फिर वो चाहत को नॉमिनेट करती हैं कि झगड़े करना चाहती है, हर मुद्दे में घुसना चाहती है, जबकि इसकी कोई पर्सनल इन्वॉल्वमेंट नहीं है इस घर के अंदर। श्रुतिका को भी पांच नॉमिनेशंस मिलते हैं। श्रुतिका कशिश को नॉमिनेट करती है, अविनाश को नॉमिनेट करती है, Vivian को नॉमिनेट करती है, चाहत को नॉमिनेट करती है और ईशा को नॉमिनेट करती है।
उसके बाद जब करण जाते हैं तो करणवीर मेहरा को तीन नॉमिनेशंस मिलते हैं और वहाँ पे करणवीर क्लियरली शिल्पा से कहते भी हैं कि मैडम जी, क्या किया आपने? मुझे एक ही बात को जितनी मुझे प्रॉब्लम हो रही है इस बात से कि आप बार बार एक बेटे का घर बसाने के लिए दूसरे बेटे का घर उजाड़ रही हैं, क्या कर रही हैं आप? और इस बात से मुझे तकलीफ़ है, मुझे तब भी तकलीफ़ हुई थी, आज भी तकलीफ़ हुई है, हर बार मुझे तकलीफ़ हो रही है, लेकिन आप सुधरने वाली हैं नहीं। और शिल्पा वहाँ अपसेट हो जाती हैं कि ओ करण, तुम्हें बुरा लग गया, मुझे मैंने तो सोचा ही नहीं था इतना कि हाँ यही तो प्रॉब्लम है ना, जो इंसान हर समय अवेलेबल होता है, इंसान उसके बारे में सोचता ही नहीं है, जो नहीं अवेलेबल होता है इंसान उसके लिए बहुत ज़्यादा सोचता है। तो शिल्पा को पता था कि अगर वो विवियन को नॉमिनेट कर देंगी तो विवियन नाराज़ हो जाएगा, लेकिन अगर करण को नॉमिनेट करेंगे तो करण नहीं नाराज़ होगा, और इसीलिए उन्होंने करण को नॉमिनेट किया। प्रॉब्लम यही है कि हम अंडर एस्टिमेट कर देते हैं जो हमारे हमारे जो हमसे प्यार करता है हम उससे प्यार कभी नहीं करते, जो हमसे नहीं प्यार करता हम उसके पीछे भाग रहे होते। ये इंसान की फितरत है और यही शिल्पा के साथ भी हो रहा था, हो रहा है। विवियन जो है कि अकड़ के बोल देता है तो शिल्पा उसके पीछे भागती है, और करण प्यार से रहता है तो शिल्पा को करण की अहमियत नहीं पता है, और इसीलिए आज उन्होंने फिर नॉमिनेट किया करण को और फिर वो फंसी। और बाद में हालांकि करण ने जब क्वेश्चन रेज किया तो वहाँ पे आ, शिल्पा फिर रोती हुई नजर आई कि हो मैंने गलती कर दी, मेरे से तो गलती हो गई, मैं तो ये समझ रही थी कि वो शाड़ा Rajat इनको नॉमिनेशंस नहीं देगा। आप शिल्पा जी कुछ भी समझ रही हो, लेकिन आपको ये तो समझना चाहिए था कि केवी आपका दोस्त है। कल आप उसी केवी के लिए रो रही थी कि अगर तू चला गया तो मैं भी यहाँ से चली जाऊंगी, तो फिर जब आप कल रो रही थी क्योंकि वो नॉमिनेटेड था और वो चला जाता, आज उसी करण को आप फिर से नॉमिनेट कर रही हैं, तो ये तो आपका डबल फेस दिखाता ही है। और सब लोग आपको अगर आपको कह रहे हैं कि आप दो फेस लेके चल रही हैं तो दिख भी रही हैं आपकी भैया डबल फेस तो आप लेके चल रही हैं। और Rajat ने जो आपको एक्सपोज किया वो कहीं भी गलत नहीं किया है। तो इस तरीके से करण ने उनको सुनाया अच्छा वाला। फिर उसके बाद उसने नॉमिनेट किया विवियन को कि वो कामचोर है, इंसान है, Rajat खुद कितना काम करता है लेकिन विवियन कोई काम करना नहीं चाहता है। Rajat टाइम गॉड होके काम कर रहा है और वो टाइम गॉड जब बना था तो शिल्पा जी और इन्होंने विवियन ने डिसाइड किया था कि घर में टाइम गॉड कौन काम नहीं करेगा, और उसने तब भी काम नहीं किया था और आज भी काम करने के नाम पे सिर्फ ये कपड़े सूखे हुए अंदर बाहर करता है और कुछ नहीं करता है, क्योंकि इसको अपने गीले कपड़े डालने होते हैं इसलिए वो सूखे कपड़ों को अंदर कर देता है। उसने alice को नॉमिनेट किया करण ने और बग्गा को नॉमिनेट किया। Karan not Karan not my intention अच्छा ऐसा शिल्पा बोल रही थी करण को। फिर ईशा आती है, ईशा को भी पाँच नॉमिनेशंस देता है Rajat और वहाँ पे ईशा नॉमिनेट करती हैं कलर कर, करण को कहती हैं कि इसके पास क्लैरिटी ही नहीं है। ये आ, मैं जब बाहर थी तो मैंने ये junior Bigg Boss senior Bigg Boss ऐसा कुछ भी नहीं सुना था। करण अगर आपको हर चीज़ इतनी ही बचकान लगती है तो अब जब अगले साल सीनियर बिग बॉस आए तो उसमें आना अभी मत खेलो ऐसा ईशा का कहना था जो कि मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगा। ईशा देखो आज बहुत अच्छा बोल रही थी हालाँकि ईशा के पास कोई गेम नहीं है। ईशा एलिस अविनाश इनके पास कोई भी गेम नहीं बच चुका है। अविनाश जेल के अंदर था तो उसके पास बहुत सारा कंटेंट था लेकिन अब धीरे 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 ना अविनाश का भी गेम ख़त्म होता जा रहा है और उसके पास कोई भी गेम नज़र नहीं आ रहा है। बस ये बैठ के चुगलियाँ कर रहे होते हैं करणवीर की कि करणवीर किस तरीके से बुरा है, करणवीर किस तरीके से नहीं बोल पा रहा है, वो बेकार है, वो घर में किसी काम का नहीं है, ये बताने के लिए ये तीनों घर के अंदर बैठे हुए हैं, जिसमें एलिस तो फिर भी कम बोलती है, ये ईशा और अविनाश कंटिन्यू ये बात बोल रहे होते हैं। तो ये वाली चीज़ हमें नज़र आती है। चाहत को वो नॉमिनेट करती है ईशा और कहती है कि पहले ये मुझे कॉन्फिडेंट लगती थी, इसका कॉन्फिडेंस देख के मुझे अच्छा लगता था, लेकिन अब इसका जो गेम है वो बहुत ख़राब हो चुका है, इसको अपने गेम को सुधारने की ज़रूरत है। वो श्रुतिका को नॉमिनेट करती है कि मुझे एलिस को क्यों घसीट रहे हो हर बात में, अगर आपका पंगा अविनाश के साथ है तो उसी के साथ रखो। फिर वो सहारा को भी नॉमिनेट करती है कि आप बहुत ट्राई कर रहे हो यहाँ पे रहने के लिए, और आज दिग्विजय वाले केस में भी क्लियरली दिख रहा था कि दिग्विजय बहुत नॉर्मल था, लेकिन आप फिर भी उससे बहुत ट्राई एंड हार्ड कोशिश कर रहे थे कि आप उससे लड़ लो। तो इस तरीके से करण, अविनाश, चाहत, विवियन, दिग्विजय, एलिस और कशिश कुल मिला के सात लोग जो हैं वो नॉमिनेट हो चुके हैं। I am sorry चुम, आप अपने आ, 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 को नॉमिनेट नहीं करते हो। अच्छा, चुम ने भी कहा कि शिल्पा जी ये आपने क्या किया, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। आज चुम ने स्टैंड लिया, मुझे अच्छा लगा देख करके कि चुम ने करण के लिए स्टैंड लिया और उसने कहा कि आपने गलत किया है, आप किसी और को चूज़ कर सकते थे। हालाँकि वहाँ पे शिल्पा अपना जस्टिफिकेशन देना चाहती थी, लेकिन मुझे वो जस्टिफिकेशन बेकार ही लग रही थी और वाकई में वो बेसलेस थी। अगर आपको इतनी ही प्रॉब्लम, अगर आपको इतना ही बुरा लग रहा है तो पहले ही आपको सोचना चाहिए था शिल्पा जी। तो आज एक Rajat के नॉमिनेशन करने से पूरे के पूरे घर में हंगामा हो गया है और उसके बाद जो लड़ाई झगड़े हुए हैं, शिल्पा को जिस तरीके से एक्सपोज कर रहा था, फिर शिल्पा का ये कहना कि Rajat जी हमारी फ्रेटर्निटी के सारे अगर इकट्ठे हो जाएं तो आप लोग तो कहीं दिखोगे नहीं, फिर वो ये कहता है, दिग्विजय वहाँ पे कहता है, ये कैसी बातें कर रही हैं शिल्पा जी आप आ, कि आपको पता है कि उसने कितने मेडल्स जीते हुए हैं। फिर वो बात मेडल पे चली जाती है और वो बताता है Rajat कि हाँ मैंने इतने मेडल्स जीते हुए हैं। तो ये बात काफ़ी लंबी चलती है, उसमें चाहत भी कूदती है। चाहत का ये कहना बार बार कि Rajat तू गलत बोला है तो शिल्पा जी से ऐसे कैसे बात कर सकता है। यार चाहत, मुझे आज ना तुम्हारा बोलना थोड़ा सा अननेसेसरी लग रहा था, मुझे लग रहा था कि तुम क्यों बोल रही हो, शिल्पा और Rajat के बीच की बात है तो उनको कर लेने दो। क्योंकि देखो Rajat तुम्हारी बहुत पता नहीं क्या इज्जत करता है या जो भी है, तुम्हारे साथ एक बॉन्ड है उसका, फिर भी तुम बोलती हो तो वो सुन लेता है तुम्हारी बातों को, तो तुम थोड़ा सा रुक जाती है आज, क्योंकि आज आ, बोलने की ज़रूरत मुझे नहीं लग रहा था कि चाहत की है। फिर वो चाकू घोंपने वाली बात हुई जहाँ पे उसने कहा कि हाँ तुमने हमें भी भोंका है, मतलब वो चाहत के कहने का मतलब कि कशिश के साथ तुमने बुरा किया, और कशिश फिर अपने लिए लड़ती हुई नजर आ रही थी। फिर सारा आ गई क्योंकि सारा को अपना मुद्दा उठाना था। मतलब घर में काफ़ी लड़ाई झगड़े इक्वेशन बदलते हुए से नज़र आ रहे थे। तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिली। वहाँ पे करण भी कह रहा था कि भाई मुझे मत घसीट इन बातों में, मुझे मत घसीट, लेकिन फिर भी आ, कहीं ना कहीं Rajat बात करते करते कहता है ये आपके झिंगुर अगल बगल, उससे कहता है किसको बोला, तो तुझे बोला। फिर वो जेल वाली बात पहले कशिश ने उठाई, फिर Rajat ने खुद एक्सेप्ट की कि हाँ मैं जेल गया था। फिर वो करण पूछता है कि तू जेल क्यों गया था, क्या मुद्दा था। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिली। कुल मिला के करण भी खुलता हुआ सा आज नज़र आ रहा था, लेकिन शिल्पा ने एक बार फिर से उसके साथ बहुत बुरा किया। हालांकि शिल्पा को करण ने पलट के नॉमिनेट नहीं किया और उसने कहा कि भैया मेरे और आपके में कुछ तो अंतर होना चाहिए, और तो यही अंतर सही। तो इस तरीके से साथ के साथ लोग नॉमिनेट हो गए हैं। बाकी आज का एपिसोड काफ़ी बढ़िया था, मज़ेदार था और नॉमिनेशंस ख़त्म हुए। अब देखना होगा कि घर के अंदर ये जो वाइल्ड कार्ड आ रही हैं क्या करेंगी आके। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि ये फैमिली शो को कौन सा शो बना रहे हो Bigg Boss. तो कल घर के अंदर वाइल्ड कार्ड्स की एंट्री होगी, वो भी एक नहीं दो नहीं तीन तीन वाइल्ड कार्ड्स की एंट्री होगी। तो फिर से घर का माहौल थोड़ा सा तो बदलेगा ही, और वो सब कुछ देख के देखते हैं मज़ा आता है या फिर कैसा लगता है। बाकी मैं मिलती हूँ आपसे कल के वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए और अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए।